दोस्तों, इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में पहला one day match world cup से पहले 22 सितंबर को एक बज के तीस मिनट से I S Bindra stadium Mohali में होने वाला है। सबसे पहले यहाँ के मौसम की बात करते हैं तो यहाँ का मौसम थोड़ा सा आपको ख़राब रहेगा, बारिश होने के थोड़े से चांसेस रहेंगे। वैसे ह्यूमिडिटी लगभग सत्तर परसेंट के आसपास की यहाँ पर देखने को मिल सकती है, लेकिन टेम्परेचर ठीक ठाक रहने वाला है यहाँ का। और वैसे धूप और उसके अलावा बादल दोनों चीज़ें आपको लगातार देखने को मिल सकती हैं। ओवरऑल बात करेंगे mohali stadium में तो यहाँ सत्रह वनडे मैच जो पिछले खेले गए उसमें से तिरपन परसेंट जिस टीम ने पहले बल्लेबाजी करी उसको जीत मिली और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम को यहाँ पर ओवरऑल सैंतालीस परसेंट जीत मिली है। अब बात करेंगे यहाँ पर स्पिन और फास्ट बॉलिंग किस तरीके से मदद मिलता है फास्ट बॉलर और स्पिनर्स को। ओवरऑल अगर पिछले चार मैचों के परफॉर्मेंस यहाँ पर देखें तो उन चार मैचों में फास्ट बॉलर को उनतीस विकेट मिला है और उन उनतीस विकेट्स में से छः विकेट पहली इनिंग में मिला, जबकि 21 विकेट सेकेंड इनिंग में फास्ट बॉलर को देखने को मिला है। तो ये यहाँ का रिकॉर्ड रहा, मतलब पहली इनिंग में फास्ट बॉलर को कम विकेट मिलते हैं और सेकेंड इनिंग में फास्ट बॉलर को ज़्यादा विकेट देखने को मिलता है। ओवरऑल स्पिनर्स की बात करें तो स्पिनर्स ने टोटल पिछले चार मैचों में तेरह विकेट लिए, उन तेरह में से दस विकेट पहली इनिंग में स्पिनर्स को देखने को मिला है, जबकि सेकेंड इनिंग की बात करें तो सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स को टोटल तीन विकेट यहाँ पर मिले हैं, मतलब स्पिनर्स को सेकेंड इनिंग में ज़्यादा हेल्प नहीं मिलता। तो आपको ये माइंड करना है कि जो भी टीम बाद में गेंदबाजी करेगी उसके स्पिनर्स को ज़्यादा टीम में नहीं रखना है, जो टीम पहले गेंदबाजी करे उसके फास्ट बॉलर को थोड़ा सा कम टीम में रखना है। इस चीज़ को बिल्कुल माइंड कीजिएगा। उसके अलावा हम बात करेंगे ओवरऑल जो पिछले यहाँ पर दस वनडे मैच खेले गए उन दस वनडे मैचों में टोटल छियासी विकेट फास्ट बॉलर ने लिए हैं, जबकि स्पिनर्स को यहाँ पर अड़तालीस विकेट मिला। मतलब स्पिन और फास्ट बॉलिंग में बहुत बड़ा अंतर आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। छत्तीस परसेंट विकेट स्पिनर्स को मिले हैं पिछले दस वनडे मैचों में, जबकि चौंसठ परसेंट विकेट फास्ट बॉलर को मिला। तो फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिलता है इस पिच से। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। जो रिकॉर्ड मैंने ये बताया है उसको बिल्कुल माइंड में करके तभी आपको बॉलर्स का सिलेक्शन करना है। आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे यहाँ पर जो रिसेंटली पचास ओवर के तीन मैच खेले गए वो आपका खेला गया था दिसंबर में और वो था Vidarbha cricket association stadium. Vidarbha trophy का मैच खेला गया था पचास पचास ओवर का, जिसमें यूपी हरियाणा के बीच में जो मैच हुआ यूपी ने अठहत्तर रन से जीता। उसके अलावा सौराष्ट्र झारखंड के बीच में मैच हुआ, सात विकेट से सौराष्ट्र ने जीता और हैदराबाद सौराष्ट्र के बीच जो मैच हुआ वो सात विकेट से सौराष्ट्र ने जीता। मतलब पिछले जो ये दो पचास ओवर के मैच हुए उसमें बाद में बल्लेबाजी वाली टीम को जीत मिला। एकमात्र मैच में यहाँ पर पिछले तीन में से एक मैच में पहले बल्लेबाजी वाली टीम को जीत मिली। ओवरऑल आप यहाँ का स्कोर एक अच्छे तरीके से देख सकते हो, मतलब किसी भी मैच में आपको ढाई सौ से ज़्यादा का स्कोर न पहली इनिंग में ना ही सेकेंड इनिंग में देखने को मिलेगा, मतलब पिच एवरेज होने वाली। उसके अलावा हम बात करेंगे यहाँ पर पंजाब क्रिकेट लीग के कुछ मैच टी ट्वेंटी के खेले गए, जो रिसेंटली तीन मैच रहे उसमें भी कोई ज़्यादा यहाँ पर बड़ा स्कोर उतना देखने को मिला नहीं। हाँ, एक सेकेंड सेमीफाइनल मैच में जरूर 200 प्लस का स्कोर बना था।
उसके अलावा बाकी के मैचों में डेढ़ सौ से नीचे का स्कोर यहाँ पर देखने को मिला। वैसे इन तीन मैचों में जिस टीम ने पहले बल्लेबाजी करी है उसको जीत नहीं, बल्कि बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम को यहाँ पर जीत मिली है। अब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे इस ग्राउंड का एवरेज स्कोर, तो दो सौ उन्यासी रनों का यहाँ का एवरेज स्कोर यानी कि 279 रनों का एवरेज स्कोर पहली इनिंग का नजर आता है, जबकि सेकेंड इनिंग में 238 रनों का एवरेज स्कोर यहाँ पर नजर आता है, जो कि ज़्यादा बड़ा अंतर है नहीं। हाईएस्ट टोटल इस ग्राउंड पर तीन सौ बानवे रन बने थे, जो कि श्रीलंका और इंडिया के बीच में बना था। उसके अलावा 89 रन इस ग्राउंड पर लोएस्ट स्कोर और ये साउथ अफ्रीका पाकिस्तान के बीच में बना है, जो कि काफ़ी टाइम हो गए। उसके अलावा तीन सौ उनसठ रन इस ग्राउंड पर ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के ही बीच में बना था, जो कि याद हो भारत ने चेस करके यहाँ पर जीता भी था वो मैच। उसके अलावा लोएस्ट डिफेंडेड स्कोर की बात करें तो यहाँ पर आरएससी और पाकिस्तान के बीच जो मैच हुआ था उसको डिफेंड भी किया गया था और इसी मैच में ये स्कोर यहाँ पर डिफेंडेड और लोएस्ट टोटल बने थे। अब आगे बढ़ेंगे और बात करेंगे दोनों टीमों के ओवरऑल पाँच मैचों का परफॉर्मेंस। भारत एशिया कप जीत के आ रही है, एकमात्र हार जो मिली थी वो बांग्लादेश के खिलाफ, बाकी के सारे मैच भारत ने क्लियर किए हैं। उसके अलावा बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के, तो लगातार तीन मैच इसको साउथ अफ्रीका ने हराया, दो मैच में इसने जीत हासिल करी और पांच के पांचों मैच इसने साउथ अफ्रीका के साथ खेले थे। उसके अलावा ओवरऑल दोनों टीमों के हेड टू हेड की बात करेंगे तो दोनों टीमों का रिकॉर्ड यहाँ पर बिल्कुल आपको फिफ्टी फिफ्टी परसेंट नजर आने वाला है। ओवरऑल पिछला जो तीन मैच खेला गया उसमें ऑस्ट्रेलिया ने भारत को हराया है, दो हराया और एक मैच भारत ने पहला वाला जीता था पाँच विकेट से। तो अगर देखा जाए तो यहाँ पर दो और एक से ऑस्ट्रेलिया पिछला सीरीज अभी जीत गई थी, जो कि मार्च के महीने में यहाँ पर खेला गया था। उसके अलावा हम बात करेंगे तो फिलहाल के लिए जो पहला वनडे मैच हुआ था वहां ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करी, एक सौ अट्ठासी रन दस विकेट के नुकसान पर बनाए और मिचेल मार्श ने इक्यासी बनाया था, जो आपको सीरीज में खेलता हुआ नजर आएगा। जॉश इंग्लिस भी खेलेगा, छब्बीस रन इसने बनाए हैं। मोहम्मद शमी को तीन विकेट, सिराज को तीन विकेट मिला था। उसके अलावा एक सौ इक्यानवे रन बना के भारत ने ये मैच जीत लिया। लोकेश राहुल पचहत्तर रन, जो टीम इंडिया के captain, Ravindra Jadeja vice captain पैंतालीस रन बनाया। मिचेल स्टार्क तीन विकेट लिया था, मार्कस स्टोइनिस को दो विकेट मिला था। स्टार्क भी आपको खेलता नजर आएगा। मतलब जितने भी प्लेयर्स ये आपको नजर आ रहे हैं सारे के सारे प्लेयर आपको खेलते नजर आएंगे। हेड टू हेड की बात मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि जिन्होंने पिछले सीरीज में अभी मार्च में परफॉर्मेंस किया वो बंदे इस मैच में भी परफॉर्मेंस आपको करके दे सकते हैं। उसके अलावा दूसरे वनडे की तरफ चलेंगे, ऑस्ट्रेलिया जीत गया था, भारत पहले बल्लेबाजी किया, 26 ओवर में 117 पर 10 विकेट हो गए थे। विराट ने 31 रन बनाए थे, अक्षर पटेल ने उनतीस रन। उसके अलावा मिचेल स्टार्क ने यहाँ पर पांच विकेट लिया था भारत के खिलाफ, लेफ्ट आर्म पेसर। उसके अलावा शॉन एबॉट एंथनी ने तीन विकेट लिए थे। ऑस्ट्रेलिया के तरफ से जब बल्लेबाजी हुई तो ऑस्ट्रेलिया ने बिना कोई विकेट खोए 121 रन बना करके मैच को जीत लिया दस विकेट से। मिचेल मार्श ने छाछठ रन बनाए थे और उसके अलावा ट्रेविस हेड ने इक्यावन रन बनाए थे। कुलदीप को कोई विकेट नहीं मिला, हार्दिक पांड्या को किसी को कोई विकेट नहीं, मतलब दो बेस्ट बॉलर यहाँ पर रहे थे लेकिन विकेट किसी को नहीं मिला। तीसरे वनडे की तरफ चलते हैं। यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करी, दो उनहत्तर रन स्कोर बोर्ड पर लगाए उनचास ओवर में ऑल आउट होकर के, और मिचेल मार्श ने फिर यहाँ पर सैंतालीस रन बनाए। ये बंदा दो मैच में लगातार भारत के खिलाफ चला। एलेक्स कैरी ने अड़तीस रन बनाए, हार्दिक को तीन विकेट, कुलदीप को तीन विकेट मिला, लेकिन ये दोनों इस मैच में खेलते तो आपको नजर आने वाले नहीं है। उसके अलावा बात करेंगे यहाँ पर भारत की, तो भारत ने 248 रन बनाए थे 10 विकेट के नुकसान पर, और विराट ने यहाँ चौवन रन बनाए, हार्दिक पांड्या ने 40, एडम जैम्पा को चार विकेट मिला, एस्टन एगर ने दो विकेट लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है एडम जैम्पा, इस पर थोड़ा सा आपको फोकस करना है। अब ओवरऑल बात करेंगे दोनों टीमों के 10 मैचों का परफॉर्मेंस, तो भारत ने 10 में से 6 मैच जीते, 204 का एवरेज स्कोर, उसके अलावा तीन सौ छप्पन का हाईएस्ट और इक्यावन का लोएस्ट स्कोर। ये तीन सौ छप्पन और पाकिस्तान के खिलाफ आया था, अच्छी टीम के खिलाफ आया था, अच्छी बॉलिंग लाइनअप के खिलाफ आया था। उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया टीम ने जो 10 मैच खेले उसमें 6 मैच जीते, 250 का एवरेज स्कोर, तीन सौ बानवे का हाईएस्ट स्कोर जो अभी साउथ अफ्रीका के खिलाफ इसने बनाया। उसके अलावा 121 रनों का इसका लोएस्ट स्कोर यहाँ पर नजर आता है। अब बात करेंगे ग्राउंड पर IS Bindra stadium Mohali में दोनों टीमों का कैसा परफॉर्मेंस है। तो मोहाली में भारत ने जो 10 मैच खेले हैं इस ग्राउंड पर, उसमें से इसने 5 मैच जीते, दो सौ पंचानवे का एवरेज स्कोर, तीन सौ बानवे का हाईएस्ट, 226 का भारत का लोएस्ट स्कोर मोहाली के ग्राउंड पर नजर आता है। जबकि ऑस्ट्रेलिया टीम ने यहाँ पर 7 मैच खेले जिसमें से इसने 5 मैच यहाँ पर जीते हैं। परसेंटेज के मामले में भारत से बहुत आगे ऑस्ट्रेलिया की टीम IS Bindra stadium पर नजर आती, चूंकि यहाँ पर फास्ट बॉलर को काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलता है। उसके अलावा एवरेज स्कोर ऑस्ट्रेलिया का यहाँ पर 270 रनों का, तीन सौ उनसठ रनों का हाईएस्ट स्कोर और उसके अलावा 207 रनों का लोएस्ट स्कोर ऑस्ट्रेलिया का इस ग्राउंड पर नजर आता है। अब बात करेंगे प्लेइंग 11 के बारे में कि भारत की प्लेइंग 11 क्या हो सकती है। तो सबसे पहले मैं बात करूंगा, वैसे श्रेयस अय्यर शामिल हैं लेकिन वो खेलेंगे या नहीं खेलेंगे इंजरी के कारण अभी थोड़ा सा अपडेट आना बाकी है, वो टॉस टाइम तक पता चलेगा। तो प्लेइंग 11 जो होगी उसमें ईशान किशन, शुभमन गिल, तिलक वर्मा, लोकेश राहुल, सूर्य कुमार या-, <coughs> सूर्य कुमार यादव, उसके अलावा ऋतुराज गायकवाड़। और ये ऋतुराज गायकवाड़ आपको ओपनिंग तो करेंगे नहीं, चूंकि ईशान और शुभमन गिल ही ओपनिंग करेंगे, तो ऋतुराज गायकवाड़ टीम में शामिल होंगे, चूंकि श्रेयस अय्यर प्लेइंग 11 में नहीं होंगे। और अगर श्रेयस अय्यर होते हैं तो ऋतुराज गायकवाड़ फिर यहाँ पर आपको खेलते हुए नजर आएंगे। तो ऋतुराज गायकवाड़ यहाँ पर आपको छठे नंबर पर नजर आएगा। उसके अलावा रविंद्र जडेजा, वॉशिंगटन सुंदर, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज और शार्दुल ठाकुर नजर आएंगे। ये सारे प्लेइंग 11 हो सकते हैं। रविचंद्रन अश्विन खेलेंगे या नहीं खेलेंगे इस पर अभी भी संशय है। 2008 के बाद पहली बार वो वनडे मैच खेलेंगे और अगर रविचंद्रन अश्विन खेलते हैं तो वो शार्दुल ठाकुर के जगह पर रविचंद्रन अश्विन खेलते नजर आ सकते हैं। इस चीज़ को ध्यान में रखना है। चूंकि यहाँ पर आपको जसप्रीत बुमराह, उसके अलावा मोहम्मद सिराज खेलेंगे, चूंकि इनको वर्ल्ड कप खेलना है, ऑस्ट्रेलिया जैसी टीम के खिलाफ यहाँ पर अच्छा परफॉर्मेंस आना इनका जरूरी है। इसी वजह से एक प्रैक्टिस की वजह से ये दोनों खेलते जरूर नजर आएंगे और प्रसिद्ध कृष्णा को थोड़ा सा बाहर रहना पड़ सकता है। श्रेयस अय्यर का सस्पेंस बना हुआ है। उसके अलावा भारतीय टॉप ऑर्डर में अगर आप देखो तो यहाँ पर 5 नंबर तक में 2 आपको लेफ्टी नजर आएगा। उसके अलावा रविंद्र जडेजा आपको लेफ्टी होने वाले हैं, वॉशिंगटन सुंदर लेफ्टी होने वाले हैं। तो यहाँ पर मिचेल स्टार्क को विकेट तो मिलेंगे लेकिन उतने ज़्यादा विकेट नहीं मिलेंगे, क्योंकि उनके लिए यहाँ पर ईशान किशन ही काफ़ी हैं। आगे बढ़ेंगे लेफ्ट आर्म पेसर की बात करें तो शुभमन गिल ने शाहीन शाह अफरीदी की अच्छी धुनाई करी थी, आप सबको पता है। उसके अलावा बात करेंगे भारत की तरफ से 10-10 ओवर बॉलिंग कौन करेगा। मैंने पहले ही बताया रविचंद्रन अश्विन के खेलने के चांस कम है, ऑफ स्पिनर है, बावजूद इसके चूंकि वॉशिंगटन सुंदर टीम में ऑलरेडी हैं, उसके अलावा रविंद्र जडेजा टीम में है, तो यहाँ पर मैंने बताया कि स्पिनर्स को कम मदद मिलता है, शुरू में ही मैंने बताया फास्ट बॉलर को ज़्यादा मदद मिलता है, इस वजह से इस पिच पर तो आपको शार्दुल ही खेलने वाले हैं। तो शार्दुल ठाकुर, जसप्रीत बुमराह, उसके अलावा मोहम्मद सिराज। मैं फिर से बता दूं, जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज, शार्दुल ठाकुर, ये तीनों आपको 10-10 ओवर करने वाले हैं। उसके अलावा रविंद्र जडेजा और वॉशिंगटन सुंदर भी 10-10 ओवर करेंगे, लेकिन तिलक वर्मा को बीच में आजमाया जा सकता है और तिलक वर्मा का जो ओवर होगा वो वॉशिंगटन सुंदर के ओवर से कटौती की जाएगी। तो ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। उसके अलावा हम बात करेंगे इस ग्राउंड पर प्लेयर कौन से रखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम दोनों ओपनर को टीम में रखेंगे, दोनों ओपनर हमारी टीम में रहेंगे। उसके अलावा के एल राहुल को हम टीम में रखेंगे और नीचे हम अगर आते हैं तो यहाँ पर रविंद्र जडेजा के साथ हम जाएंगे, मतलब ये चार प्लेयर हमारे हुए। उसके अलावा मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह को मैं टीम में रखूंगा। तो ये टोटल हमारे छः प्लेयर इंडियन टीम से हुए। शार्दुल ठाकुर को टीम में रखना है या नहीं रखना है, ये मैच के टाइम पर, टॉस के टाइम पर डिसाइड होगा, तो उस टाइम पर मैं आपको क्लियर बता दूंगा। अगर बाद में भारत बॉलिंग करता है तो मैं शार्दुल को टीम में जरूर रखना चाहूँगा। आगे बढ़ते हैं, ऑस्ट्रेलिया के पॉसिबल प्लेइंग इलेवन की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पर ये सारे प्लेयर्स आपको नजर आएंगे, शुरुआत में ही लेफ्टी आपको नजर आएंगे। तो अगर ट्रेविस हेड की बात करें तो थोड़ा सा इनका खेलना सस्पेंस है, वैसे ये खेल सकते हैं। अगर ट्रेविस हेड नहीं खेलेगा तो यहाँ पर आपको एलेक्स केरी खेलता हुआ नजर आएगा ट्रेविस हेड के जगह पर। उसके अलावा डेविड वार्नर जरूर खेलेंगे, इनका फॉर्म भारत के खिलाफ बहुत अच्छा रहता है। ये सारे प्लेयर्स आप एक तरफ से देख सकते हो। और फिलहाल के लिए बारहवें नंबर पे सांगा होगा जो खेलता हुआ भी नजर आ सकता है या नहीं भी खेल सकता है। वैसे मुझे लगता है पेट कमिंग्स, हैजलवुड और उसके अलावा नाथन एलिस के साथ ही टीम जा सकती है, क्योंकि भारत में जो आपने मैंने प्लेइंग इलेवन बताया उसमें अधिकतर आपको लेफ्ट हैंडर टॉप सिक्स में चार मिलेंगे, तो इस वजह से हो सकता है नाथन एलिस के साथ ही ये जाए और मिचेल स्टार्क को ट्राई ना करे। अगर करती है तो मिचेल स्टार्क को जरूर टीम में रखना है आप लोगों को, तो ये चीज़ें ध्यान में रखना है। ऑस्ट्रेलिया की तरफ से एडम जैम्पा बहुत ही खतरनाक हो सकता है, दस ओवर ये करेगा ही करेगा। पेट कमिंग्स दस ओवर, जेस हेजलवुड दस ओवर, नाथन एलिस दस ओवर। उसके अलावा कैमरन ग्रीन और ट्रेविस हेड अगर खेलते हैं तो ट्रेविस हेड और मार्कस स्टोइनिस, इनके ओवर्स यहाँ पर बढ़ते हुए आपको नजर आने वाले हैं और इसमें से कोई भी पाँच ओवर चार ओवर इस तरीके से करेगा। बाकी एडम जैम्पा, नाथन एलिस और पैट कमिंग्स, जॉस हेजलवुड ये पूरे ओवर करेंगे। अगर इन प्लेयर्स में से किसी का भी यहाँ पर ओवर खराब जाता है तो वो ओवर्स कट करके आपका मार्कस स्टोइनिस या फिर ट्रेविस हेड में जा सकता है, इस चीज़ को ध्यान में रखना। अब बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया की तरफ से प्लेयर कौन से रखेंगे। चूंकि ऑस्ट्रेलिया टीम मजबूत है और इस ग्राउंड पर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस है, भारत में अनएक्सपीरियंस प्लेयर भी काफ़ी सारे शामिल हैं, तो उस बेस पे हम सबसे पहले तो यहाँ पर डेविड वार्नर को टीम में रखना चाहेंगे। मिचेल मार्श का मैंने हेड टू हेड में बताया, ये बंदा हमेशा चलता है, चूंकि वनडे में इसका फॉर्म थोड़ा डाउन गया और इस समय साउथ अफ्रीका के खिलाफ टी ट्वेंटी मैचों में धमाल मचाया था, आखिरी वनडे में भी इसने अच्छा परफॉर्मेंस किया था, तो मिचेल मार्श को मैं टीम में जरूर रखना चाहूँगा।
उसके अलावा जो अगला प्लेयर होगा वो हम रखेंगे यहाँ पर कैमरन ग्रीन को और एडम जैम्पा को, उसके अलावा जॉस हेजलवुड। और ये पांच प्लेयर हमारे लिए इंपॉर्टेंट होंगे, बाकी प्लेइंग इलेवन आने के बाद डिसाइड करेंगे। वैसे दोनों टीमों की स्क्वाड बताएं आपको, पहले बता देते हैं कि किस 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 प्लेयर का कैसा परफॉर्मेंस रिसेंट मैचों में रहा। विकेट कीपर के तौर पर लोकेश राहुल बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में इस समय चल रहे हैं, अच्छा वापसी किया इन्होंने। एलेक्स कैरी ने भी काफ़ी अच्छा काम किया, लेकिन कैरी तभी खेलेंगे जब टीम ट्रेविस हेड बाहर जाएंगे। उसके अलावा बात करेंगे यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़, इनका मिडिल ओवर में मिल सकता है मौका। शुभमन गिल बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में, डेविड वार्नर का लाजवाब परफॉर्मेंस देखने को मिला, दो सेंचुरी हाफ सेंचुरी ये साउथ अफ्रीका में भी लगा चुके हैं। उसके अलावा ट्रेविस हेड मैंने बताया थोड़ा सा सस्पेंस है <clears throat> ऑलराउंडर के तौर पर। वैसे वाशिंगटन सुंदर का रिसेंट फॉर्म अच्छा रहा पर इनको मौका मिलता है या नहीं मौका मिलता ये देखने वाली बात होगी, लेकिन रविचंद्रन अश्विन नहीं बल्कि वाशिंगटन सुंदर ही खेलते नजर आएंगे। मार्कस स्टोइनिस का फॉर्म थोड़ा सा अच्छा रहा है बॉलिंग में, बल्लेबाजी में भी इन सब का फॉर्म काफ़ी ठीक ठाक है। बॉलिंग में मिचेल स्टार्क का ये देखना पड़ेगा कि नाथन एलिस के साथ ऑस्ट्रेलिया जा रही है या फिर मिचेल स्टार्क को खिलाएगी, चूंकि स्टार्क का भारत के खिलाफ बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस रहा है, तो अगर ये खेलता है तो मैं इसे रखना जरूर चाहूँगा। मोहम्मद सिराज तो लाजवाब शानदार सिराज मियाँ रहे हैं, बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस किया है। शार्दुल ठाकुर ये बहुत ट्रम्प प्लेयर भारत के लिए हमेशा साबित होते हैं और उसके अलावा पेट कमिंग्स भी बहुत ज़बरदस्त फॉर्म में इस समय चल रहे हैं। तो अब आगे बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया के स्क्वाड की, तो आप लोग वीडियो पॉज करके अच्छे तरीके से ये जो ऑस्ट्रेलिया की स्क्वाड है इसको आप लोग अच्छे तरीके से देख लीजिए। एक एक नाम बताऊंगा तो वीडियो काफ़ी लंबा चला जाएगा। उसके अलावा बात करेंगे भारतीय टीम की जो दो पहले वनडे मैचों के लिए स्क्वाड है वो भी आप यहाँ पर आराम से चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं। साथ ही साथ हेड टू हेड की जो विनिंग टीम है वो मैं यहाँ पर आपको प्रोवाइड कर देता हूँ और ये हेड टू हेड की टीम 101% परफॉर्मेंस करके देगी और आपको हेड टू हेड की लीग जितवाएगी भी, लेकिन इसको एडिट करके लगाइएगा और अगर प्लेइंग इलेवन में कुछ चेंज होता है तो फिर ये टीम चेंज होगी और वो मैं टेलीग्राम चैनल पर आपको अपडेट प्रोवाइड करूंगा। तब तक के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिए और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अगर आपको कोई डाउट हो तो उसके लिए कमेंट बॉक्स में मैसेज करके हमसे आप पूछ सकते हैं।